Hello Buddy's, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. Social liberalism. Social liberalism से हमें पहले ये जान जान लेना चाहिए कि इससे पहले हमने क्या पढ़ा है। ये एक्चुअली हम पढ़ रहे हैं अभी मॉडर्न liberalism की डिस्टिंक्टिव आइडियाज़। डिस्टिंक्टिव आइडियाज़ में हमने इंडिविजुअलिटी पढ़ लिया, जिसमें हमने जे एस मिल के आइडियाज़ को पढ़ा था ऑन लिबर्टी। उसके बाद हमने पढ़ा पॉजिटिव फ्रीडम, जिसमें हमने टी एच ग्रीन के आइडियाज़ को पढ़ा था, जो वो पॉजिटिव लिबर्टी का एक अच्छा सा कॉन्सेप्ट देते हैं, जो इनेबलिंग कॉन्सेप्ट है, जो कि कैपेसिटी डेवलपमेंट की बात करते हैं, वो लिबर्टी को नेगेटिव सेंस में नहीं देखते। आज हम पढ़ेंगे सोशल liberalism. आप देखेंगे कि जो ट्वेंटियथ सेंचुरी है, सोशल liberalism का जो डेवलपमेंट है उसी टाइम पर हुआ। कॉन्टेक्स्ट हम देख लेते हैं, बैकग्राउंड हम देख लेते हैं। ये बेसिकली डेवलप हुआ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम पर, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर, और काफ़ी नाइनटीन फिफ्टी सिक्सटीज़ तक चलता रहा। ये इसलिए हुआ क्योंकि सारी इकोनॉमी इकोनॉमीज वर्ल्ड वॉर के टाइम पर, वर्ल्ड वॉर्स बहुत, दोनों वर्ल्ड वॉर्स के बीच के पीरियड पे डिवास्टेटेड थी, great depression का टाइम था। इस टाइम पर स्टेट का इंटरवेंशन ज़रूरी हो गया था। तो इस कॉन्टेक्स्ट में बेसिकली सोशल liberalism डेवलप हुआ। क्यों डेवलप हुआ? क्योंकि गवर्नमेंट्स चाहती थी कि उनका नेशनल एफिशिएंसी बढ़े। वो वॉर का टाइम था तो वो चाहते थे कि हेल्दी वर्कफोर्स हो, वो चाहते थे कि हमारी उनकी आर्मी स्ट्रांग हो, तो इसलिए उन्हें ज़रूरी था कि वो इंटरवीन करें, वो न्यूट्रिशंस पे न्यूट्रिशन पे इंटरवीन करें, वो हेल्थ पे इंटरवीन करें, वो पेंशन, आप आगे जाकर देखेंगे कि यूके में पेंशन, ओल्ड एज पेंशन का भी बात हुआ और उन्होंने इंट्रोड्यूस भी किया। तो अब हमने जान लिया कि क्या कॉन्टेक्स्ट था सोशल liberalism का। अब देखते हैं कि इकोनॉमी से रिलेटेड कॉन्टेक्स्ट तो हमें पता है, लेकिन अब हमें देखना होगा कि पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स में क्या कॉन्टेक्स्ट था। एक्चुअली इस टाइम पर जो है इकोनॉमीज या नेशन स्टेट्स, नए नए नेशन स्टेट्स भी आ रहे थे और नए नए लोग एनफ्रेंचाइज भी हो रहे थे, जैसे कि इंडस्ट्रियल वर्कर, जैसे कि कहीं कहीं जगह पर पीजेंट्री। तो उनके वेलफेयर की बात करना ज़रूरी हो गया था स्टेट्स के लिए, क्योंकि उन्हें वोट चाहिए था गवर्नमेंट में आने के लिए, पावर में आने के लिए उन्हें वोट चाहिए था। तो उनके वेलफेयर की ऑब्वियसली बात करेंगे। आप आगे जाके जब सोशलिज्म पढ़ेंगे तो फेबियन सोशलिज्म पढ़ेंगे, उसमें भी इसी तरह की बात की गई है। तो देखते हैं कि वेलफेयरिज्म जो है वो क्या सिर्फ लिबरल्स का है या सोश किसी एक आइडियोलॉजी का है, मॉडर्न लिबरल्स का है या किसी एक आइडियोलॉजी का? नहीं। जो वेलफेयर की बात करते हैं ऑलमोस्ट हर आइडियोलॉजी बात करती है किसी न किसी तरह से, किसी न किसी कॉन्टेक्स्ट में, जैसे कि socialist, liberals, conservatives, feminist, in fact fascist भी बात करते हैं बहुत बार सोशल liberalism के बारे में।
तो सोशल वेलफेयर, सोशल liberalism जो है वो liberalism की एक्सट्रीम जो है मॉडर्न लिबरल्स, उन वो लोग फोकस करते हैं सोशल वेलफेयर में। और इनके डिफेंडर्स क्या बोलते हैं कि there should be an equality of opportunity. Equality आप उस सेंस में मत जाइएगा जो हमने क्लासिकल liberalism में पढ़ा था, जो फॉर्मल इक्वालिटी की बात करते हैं। फॉर्मल इक्वालिटी मतलब होना चाहिए मेरिट को इक्वल, मेरिट का प्रमोशन वो करते हैं। वो बोलते हैं कि पॉलिटिकल इक्वालिटी, दैट मीन्स कि आ, लोगों को इक्वल सिटीजनशिप होनी चाहिए, एस्क्राइब्ड नहीं होनी चाहिए। दैट मीन्स कि बाय बर्थ किसी को आ, मतलब किसी सोशल पोजीशन में है इसलिए उसकी सिटीजनशिप के अलग प्रिविलेजेस नहीं होने चाहिए। तो जो क्लासिकल लिबरल्स हैं वो एक तरह से फॉर्मल इक्वालिटी की बात करते हैं, लेकिन मॉडर्न लिबरल्स हैं वो बात करते हैं इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी के दूसरे सेंस में। कैसे? वो बोलते हैं कि जो डिसएडवांटेज है, अगर आप फॉर्मल इक्वालिटी देखें तो उसमें डिसएडवांटेज को कोई एडवांटेज नहीं है। दैट मीन्स कि जैसे अगर आप सपोज करिए कि आप एक वुमन हैं या आप आ, किसी ऐसी कम्युनिटी में बर्थ लिया है आपने जिसमें आ, आपके अपॉर्चुनिटीज़, इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम हैं, जैसे कि एंशिएंट टाइम्स में, इनफैक्ट अभी के टाइम में अगर आपने मैनुअल स्कैवेंजिंग का क्लास किया होगा मेरा, तो उसमें मैनुअल स्कैवेंजिंग में क्या होता है कि एक फियर ये भी है कि जो मैनुअल स्कैवेंजर्स हैं उनके बच्चे भी मजबूर हो जाते हैं कि मैनुअल स्कैवेंजिंग में जाएं। तो ये क्या हुआ, उनके चिल्ड्रन, मैनुअल स्कैवेंजर्स के बच्चे जो हैं वो सोशली डिसएडवांटेज्ड पोजीशन पे हैं क्योंकि उनका बर्थ किसी एक कम्युनिटी में हुआ है। और आपने देखा होगा कि मैनुअल स्कैवेंजिंग एक कास्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है। तो जो मॉडर्न लिबरल्स हैं वो बात करते हैं कि इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, लेकिन हमें सोशल सर्कमस्टांसेस का भी ध्यान रखना चाहिए। इनफैक्ट वो स्टेट के इंटरवेंशन की ज़रूरत समझते हैं और वो बोलते हैं कि स्टेट का एक्सपेंशन होना चाहिए, स्टेट को वेलफेयर की तरफ काम करना चाहिए। आप इंडियन कॉन्टेक्स्ट में देख सकते हैं कि डीपीएसपीज हैं जो वो स्टेट के एक्सपेंशन की बात करते हैं, वो स्टेट के वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं। इनफैक्ट जो डीपीएसपी है वो अगर हम देखेंगे कि ये क्लासिकल liberalism से बहुत ज़्यादा कंट्रास्टिंग व्यू है। उनका मानना था कि स्टेट को नाइट वॉचमैन होना चाहिए, लेकिन सोशल लिबरल्स जो बात करते हैं वो बोलते हैं कि स्टेट को एक्सपेंशनिस्ट, एक्सपेंशनिस्ट मतलब उनका, उन पर एक पॉजिटिव ड्यूटी है और पॉजिटिव फ्रीडम की बात करते हैं। तो अगर आप अपने हमारे डीपीएसपीज को देखेंगे तो उसमें स्टेट का एक्सपेंशन किसी की फ्रीडम को कर्टेल या किसी के राइट को कर्टेल नहीं कर रहा है, बल्कि स्टेट का इंटरवेंशन राइट्स को और ज़्यादा एक्सपेंशन कर, एक्सपैंड कर रहा है। कैसे? जैसे कि आपने देखा होगा कि right to work government of India MNREGA provide करती है।
राइट टू Education आर्टिकल 21 ए में government of India 86 constitutional amendment act से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने राइट टू Education की बात की। फिर राइट टू डिसेंट हाउसिंग जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया काम कर रही है, प्रधानमंत्री आवास योजना, इंदिरा आवास योजना, तो क्या है कि अगर आप इमेजिन करिए कि अगर स्टेट इस, इन सब फील्ड में काम नहीं करता तो आपके राइट्स तो कहीं ना कहीं कर्टेल हो रहे होते या श्रिंक हो रहे होते, क्योंकि आप अपने राइट्स एंजॉय नहीं कर पाते। जो आर्टिकल 21 में लिखा हुआ राइट टू लाइफ, तो right to life, right to live with dignity भी है। तो ऐसे सोशल लिबरल्स का कहना है कि स्टेट का इंटरवेंशन एक्चुअली राइट्स को एक्सपैंड करता है, जबकि क्लासिकल लिबरल्स सिर्फ नेगेटिव राइट्स की बात करते हैं। वो बोलते हैं कि इंडिविजुअल को सिर्फ नेगेटिव राइट्स हैं और वो फ्री ऑफ रेस्ट्रेंट्स हैं। उनका मानना है कि प्राइवेट स्फेयर और स्टेट के स्फेयर में एक क्लियर कंपार्टमेंटलाइजेशन होना चाहिए। प्राइवेट स्फेयर में गवर्नमेंट को बिल्कुल भी टच नहीं करना चाहिए। और अगर हम इस तरह से जाएं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या स्टेट्स को इंटरवीन नहीं करना चाहिए किसी भी तरह के वुमेन के राइट्स के लिए। जैसे कि अगर डोमेस्टिक, अगर, अगर हम क्लासिकल लिबरल्स की बात करें तो डोमेस्टिक वायलेंस आ जाएगा एक तरह से प्राइवेट स्फेयर में, तो अगर स्टेट उसके लिए लॉज बनाती हैं तो वो कहीं ना कहीं जस्टिफाइड नहीं होगा क्लासिकल लिबरल्स की थ्योरी में। जबकि अगर स्टेट मॉडर्न लिबरल्स की बात करें तो वो स्टेट वेलफेयर के लिए काम करता है, सारे डिसएडवांटेज के लिए। तो domestic violence act government of India जो लेकर आई थी 2005 में, तो वो बेहतरी के लिए है एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी के लोगों के लिए, तो वो सही होगा उनके ओपिनियन में, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से। एक्चुअली सोशल लिबरल्स का जो फाउंडेशन है यूके में, जो उस टाइम पे बहुत एडवांस्ड इकोनॉमीज थी, पावरफुल स्टेट्स थे उस टाइम पे, तो यूके में जो है वर्ल्ड वॉर वन के पहले ही रख दिया गया था, जैसे ओल्ड एज पेंशन्स, जैसे कि health system, limited health system. और इसका फर्दर डेवलपमेंट हुआ था post world war Attlee government के टाइम पर, जब बहुत फेमस बेवरेज रिपोर्ट आई थी जो बात करती है सोशल सिक्योरिटी के बारे में। इनफैक्ट आप इतना कॉम्प्रिहेंसिव व्यू देती है सोशल सिक्योरिटी का, वेलफेयर स्टेट का, कि वो बोलती है कि state would provide social security to all the citizens from the cradle to the grave. बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव है ये कॉन्सेप्ट। सिमिलरली यूएस में भी great depression के बाद न्यू डील आया, जो कि कीनीशियन मॉडल पर बेस्ड था, कीनीशियन प्रिंसिपल्स पर बेस्ड था। तो यूएस भी वेलफेयर स्टेट की तरफ जाने लग गई, वेलफेयरिज्म की तरफ जाने लग गई और इसका फर्दर डेवलपमेंट होता है new frontier policy John F Kennedy के टाइम पर। तो आप देखेंगे कि उस टाइम की बेस्ट इकोनॉमीज या उस टाइम के मोस्ट पावरफुल स्टेट्स भी वेलफेयरिज्म की तरफ जाने लग गए, जो कि जिनका एक्चुअली जिनका फाउंडेशन था liberalism. तो वहां पर पहले क्लासिकल liberalism आया, फिर धीरे धीरे इवॉल्व होकर सोशल liberalism की तरफ ये मूव करने लग गए। और इसका अगेन फर्दर डेवलपमेंट होता है second of second half of the twentieth century, मतलब जॉन रॉल्स के टाइम पर। उन्होंने अ थ्योरी ऑफ जस्टिस में redistribution of welfare, redistribution and welfare की बात की है। उनका मानना है कि इक्वालिटी, उनका मानना है कि फेयरनेस ही जस्टिस है। तो उनका आइडिया ऑफ जस्टिस है जो आप हम पढ़ेंगे, जब जस्टिस पढ़ेंगे, जब हम जॉन रॉल्स रॉल्स को पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि वो इक्वालिटी एज फेयरनेस की बात करते हैं। तो वो मेरिट पे सिर्फ बिलीव नहीं करते। उनका मानना है कि सोशल पोजीशन की वजह से कई बार कुछ लोग डिसएडवांटेज्ड हो जाते हैं, जैसे हिस्टोरिकल इनजस्टिस, जो रिजर्वेशन या अफर्मेटिव एक्शन का कंसेप्ट है वो बेसिकली इसी पर बेस्ड है कि आप अफर्मेटिव एक्शंस प्रोवाइड करिए, पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन करिए, ताकि वो लोग जिनके साथ हिस्टोरिकल इनजस्टिस हुआ है उसे अनडू किया जा सके, उन्हें फेयर ट्रीटमेंट दिया जा सके। तो इस चीज़ के लिए जॉन रॉल्स एक पॉलिटिकल फिक्शन लेकर आते हैं जिसको वो नाम देते हैं veil of ignorance. Veil of ignorance में क्या होता है, आप इमेजिन करिए कि आप बर्थ से पहले आपको पता नहीं है कि सोसाइटी कैसा होने वाला है, आपको पता नहीं है कि आप कहाँ जन्म लेने वाले, तो कहीं ना कहीं आपके आप ब्लाइंड फोल्डेड हैं, आपको नहीं पता है कि सोसाइटी कैसी होगी, आपको नहीं पता कि आप फुल्ली आप स्पेशली एबल्ड रहेंगे या दिव्यांगजन रहेंगे या फिर आप आप पूरी तरह से फंक्शनल आपका बॉडी रहेगा, आपको नहीं पता है कि आप पुअर कम्युनिटी में जाएंगे या रिच कम्युनिटी में जाएंगे, या आपको नहीं पता है कि आप रिच होंगे या पुअर होंगे। तो अब आप क्या चाहेंगे कि आप जिस भी सोसाइटी में जाएं तो एक इगैलिटेरियन सोसाइटी हो जो आपके डिसएडवांटेज्ड होने का डिसएडवांटेज होने की वजह से आपको अनफेयर ट्रीट नहीं करे, आपके इस चीज़ को कंसिडर करे कि आप डिसएडवांटेज्ड हैं बाय एक्सीडेंट ऑफ बर्थ, तो आपको ऊपर लाने के लिए, आपका अपलिफ्टमेंट करने के लिए सोसाइटी के पास ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए जिससे आपका अपलिफ्टमेंट हो सके। जैसा कि सिमिलर कॉन्सेप्ट हम रिजर्वेशन में देखते हैं, हम बहुत सारी स्कीम्स देखते हैं जिसमें गवर्नमेंट क्या करती है, स्टेट क्या करती है कि उन लोगों को, उन लोगों के सोशल अपलिफ्टमेंट का काम करती है। सिमिलरली जो है जॉन रॉल्स बात करते हैं कि जो एगैलिटेरियन सोसाइटी का कॉन्सेप्ट देते हैं और वो पॉलिटिकल फिक्शन लेकर आते हैं कि एक वेल ऑफ इग्नोरेंस होना चाहिए। तो जो वेल ऑफ इग्नोरेंस में इंडिविजुअल डिसाइड करेगा कि सोसाइटी ऐसी ऐसी होनी चाहिए, वही एक्चुअली फेयर होगा, distribution, fair distribution of resources होगा। इसी कॉन्सेप्ट को वो फर्दर कहते हैं कि व्हील ऑफ इग्नोरेंस में इंडिविजुअल क्या डिसाइड करेगा, तो उनका कहना है कि वो एक डिफरेंस प्रिंसिपल देते हैं। उनका कहना है कि वो ऐसा डिसाइड करेगा कि जो अगर सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटी होती भी है तो अगर हम उस तरह की सोशल और इकोनॉमिक इनइक्वालिटी करते हैं तो लीस्ट वेल ऑफ के एडवांटेज में होनी चाहिए, वो उन लोगों के बारे में भी सोचनी चाहिए। तो इस तरह का जस्टिस थियरी एक्चुअली सोशलिस्ट कहीं कहीं ना कहीं सोशलिस्ट है, लेकिन फिर भी ये लिबरल क्यों है? क्योंकि ये एक्चुअली इसे लिबरल इसलिए कहते हैं, आप सोचेंगे कि सोसाइटी की बात कर रहे हैं या सोशल जस्टिस की बात कर रहे हैं, तो ये सोशलिस्ट में क्यों नहीं आता? ये इसलिए नहीं आता सोशलिस्ट में क्योंकि इसका जो बेसिक फाउंडेशन है वो एक्चुअली लिबरल आइडियोलॉजी पर है। कैसे? जैसे कि अगर वेल ऑफ इग्नोरेंस में इंडिविजुअल है तो वो दूसरों के लिए नहीं सोच रहा, वो सिर्फ अपने लिए सोच रहा है, वो सेल्फ सीकिंग है, इसलिए वो रैशनल होकर एक चॉइस दे रहा है, एक डिसीजन ले रहा है कि सोसाइटी को एगैलिटेरियन होना चाहिए। तो ये सॉलिडारिटी पर बेस्ड नहीं है, रादर ये एक्चुअली सेल्फ इंटरेस्ट पे बेस्ड है। इसलिए इस कॉन्सेप्ट को रॉल्स के सोशल liberalism में लेकर आते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इकोनॉमिक मैनेजमेंट। इकोनॉमिक मैनेजमेंट, जैसा कि शब्द से आपको पता चल रहा है कि स्टेट मैनेज करेगी इकोनॉमी। एक्चुअली ये थ्योरी जो आई इकोनॉमिक मैनेजमेंट की, ये ट्वेंटियथ सेंचुरी में आई जब स्टेट्स बहुत ज़्यादा दिक्कत फेस कर रही थी, बहुत सारी कंट्रीज इकोनॉमिकली डिवेस्टेटेड थी, नेशंस बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट विटनेस कर रहे थे, और नाइनटीन थर्टीज़ का great depression जो था वो एक्चुअली बहुत ज़्यादा डेमोन्स्ट्रेट कर रहा था कि कैसे फ्री मार्केट फेल कर सकता है। लेसेस फेयर का एक तरह से एक फेलियर था। इस तरह के टाइम पर इस कॉन्टेक्स्ट में एक्चुअली इकोनॉमिक मैनेजमेंट की बात होने लग गई और ऑलमोस्ट सारी इकोनॉमीज, सारे स्टेट्स ने इकोनॉमिक इंटरवेंशन अडॉप्ट किए, जैसा कि हमने पिछले स्लाइड्स में भी पढ़ा था कि क्या रीजंस थे स्टेट्स के इंटरवीन करने के। तो स्टेट ने इंटरवीन करना स्टार्ट किया। तो जो इकोनॉमिक मैनेजमेंट है स्टेट्स का, सोसाइटी का, वो किस ग्राउंड पे है? वो एक्चुअली Keynes के इकोनॉमिक प्रिंसिपल्स पर बेस्ड है, Keynes की इंटरवेंशनिस्ट पॉलिसी पर बेस्ड है, जो यूके के इकोनॉमिस्ट थे। इन्होंने अपनी the general theory of employment इंटरेस्ट एंड मनी में लिखा है कि स्टेट्स को बेसिकली डिमांड पर फोकस करना चाहिए। उन्हें चाहिए कि इकोनॉमी के ग्रो करने के लिए, इकोनॉमी का ग्रोथ होने के लिए ज़रूरी है कि डिमांड बढ़े, और डिमांड बढ़ने के लिए, एग्रीगेट डिमांड बढ़ाने के लिए क्या चाहिए? एग्रीगेट डिमांड बढ़ाने के लिए लोगों के हाथ में पैसा होना चाहिए। तो उनका कहना है कि जो क्लासिकल लिबरल्स का आइडिया था कि मार्केट सेल्फ रेगुलेटिंग है, वो एक्चुअली सही नहीं है, क्योंकि मार्केट हर कुछ नहीं कर सकता, बहुत कॉम्प्लेक्स है फिनोमिनन ये। तो उनका मानना है कि स्टेट का इंटरवेंशन ज़रूरी है। जब अनएम्प्लॉयमेंट जैसा सिचुएशन क्रिएट होता है तो स्टेट्स को चाहिए कि वो लोगों के हाथ में पैसा दे। अभी के कॉन्टेक्स्ट में आप ऐसे देखें कि कोविड टाइम्स में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत ज़्यादा स्पेंडिंग बढ़ाई है, और उसके साथ एक उनके पास फियर भी है कि वो अगर बहुत ज़्यादा पैसा दे देंगे तो इन्फ्लेशन ना क्रिएट हो जाए। तो वो क्लासिकल लिबरल्स का है जो फ्रेडरिक ने बोला था Keynes के आइडिया को जब उन्होंने क्रिटिसाइज किया था। तो अभी के कॉन्टेक्स्ट में आप अगर देखेंगे तो गवर्नमेंट यही कर रही है। इनफैक्ट लोग, बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट को स्पेंडिंग बढ़ानी चाहिए, बोरो करके बढ़ानी चाहिए स्पेंडिंग, क्योंकि लोगों के हाथ में पैसा नहीं है और बहुत ज़्यादा इकोनॉमी डिस्ट्रेस से जा रही है। तो इनका कहना है कि इन्होंने यही चीज़ सजेस्ट की थी उस टाइम पर जब great depression आया था, तो रूजवेल्ट ने लेकर आए थे, न्यू, न्यू डील लेकर आए थे। एक्चुअली वो इसी चीज़ पर बेस्ड था। क्या होता है कि जैसे ही डिमांड होगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो लोगों के, वर्कर्स के हाथ में वेज आएगी, वर्कर्स के हाथ में वेज आएगी तो फिर से डिमांड बढ़ेगा, तो एक वर्चुअस साइकिल होता है। और इनफैक्ट ये बोलते हैं कि जब इकोनॉमी डिस्ट्रेस टाइम से जा रही है या फिर जब इकोनॉमी में ग्रोथ नहीं हो रहा है तब टैक्सेशन को बढ़ाना नहीं चाहिए। ऐसे कोई भी लॉजिक दे सकता है कि गवर्नमेंट को बढ़ाने, गवर्नमेंट को स्पेंड करने के लिए टैक्स को बढ़ा देना चाहिए ताकि गवर्नमेंट के हाथ में पैसा आए, रेवेन्यू ज़्यादा होगा तो गवर्नमेंट स्पेंड ज़्यादा कर पाएगी। लेकिन इनका मानना है कि टैक्स को नहीं बढ़ाना चाहिए उस टाइम पर, क्योंकि उससे क्या होता है कि लोगों का, लोगों के हाथ में पैसा नहीं रह पाता और उसके बाद इफेक्टिवली उनके पास कम पैसा बचने की वजह से क्या होता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी रिड्यूस हो जाएगी, अगेन द सेम रीजन कि डिमांड कम हो जाएगी। तो उस सिचुएशन में Keynes रिकमेंड करते हैं कि गवर्नमेंट को रिफ्लेक्ट करने के लिए टैक्स को कट करना चाहिए या फिर पब्लिक स्पेंडिंग बढ़ानी चाहिए। तो मॉडर्न लिबरल्स का जो ये इकोनॉमिक मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट है, ये एक्चुअली बोलते हैं कि ये कंस्ट्रक्टिव है और ये प्रमोट करेगा प्रॉस्पेरिटी को सोसाइटी में और हार्मनी जनरेट करेगा, हार्मनी क्रिएट करेगा। तो ये बेसिकली ये आइडिया थोड़ा सा कंट्रास्टिंग है क्लासिकल लिबरल्स का के, जो कि नाइट वॉच, नाइट वॉचमैन स्टेट्स की बात करते हैं, जो बोलते हैं कि स्टेट को बिल्कुल भी इंटरवीन नहीं करना चाहिए।
तो आप देखेंगे कि वर्ल्ड वॉर टू तक तो ऑलमोस्ट सारे स्टेट्स ही यही काम कर रहे थे कि वो इकोनॉमिक मैनेजमेंट कर रहे थे। इनफैक्ट इंटरमिटेंट पीरियड में भी जो स्टेट्स बेसिकली यही काम कर रही थी। आर्मी में जो एक्सपेंडिचर था या आर्मी में जो वॉर के लिए एक्सपेंडिचर था, वॉर भी शायद एक तरह से रीजन दिया जाए अगर, तो इसीलिए हुआ क्योंकि स्टेट्स बहुत ज़्यादा फोकस कर रही थी कि प्रोडक्शन बढ़े, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो एम्प्लॉयमेंट होगी, तो वो वॉर की तरफ जा रही थी क्योंकि वही एक तरीके से काम दे पा रहा था। तो आप इमेजिन करिए कि स्टेट्स किस तरह से एम्प्लॉयमेंट के लिए वॉर की तरफ भागी या वॉर की तरफ जाने लग गई। तो यही हुआ था। इनफैक्ट जो Keynes की प्रिंसिपल्स हैं, जिसे कीनीजियनिज्म बोलते हैं, तो उनका, उनको क्रेडिट दिया जाता है कि एक अनप्रेसिडेंटेड ग्रोथ दी थी इन्होंने 1950s और 60s के टाइम पर। लेकिन ये बिग स्टेट या एवर एक्सपेंडिंग स्टेट था, उसकी सिटु-, उसकी सिचुएशन खराब होने लगी, इकोनॉमिक डिफिकल्टीज आने लगी, क्योंकि स्टेट अपना जो एक्सपेंड कर रहा था तो धीरे-धीरे सिचुएशन, क्योंकि कंपटीशन नहीं था मार्केट में। आप इमेजिन करिए कि अगर मोनोपोली में रहेगा, जो, जो पहले एग्जाम्पल भी मैंने दिया है, तो क्योंकि कोई भी चीज़ मोनोपोली में रहेगी, कोई भी फर्म मोनोपोली में रहेगा तो वो प्रोडक्ट्स अच्छे नहीं बनाएगा, एफिशिएंट नहीं रहेगा। तो क्या हुआ, यही चीज़ हुई इकोनॉमीज में, क्योंकि स्टेट के इंटरवेंशन से होने की वजह से, स्टेट का, अ, स्पेंडिंग बढ़ने की वजह से क्या होता है कि धीरे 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 मार्केट में कंपटीशन नहीं रहता। तो कंपटीशन नहीं रहने की वजह से प्रोडक्ट्स अच्छे नहीं आ रहे थे और कंपटीशन नहीं होने की वजह से भी दिक्कतें बढ़ने लग गई थी, इनएफिशिएंट होने लग गई थी इकोनॉमी। तो फिर 1970s में neoliberalism आया, लेकिन फिर भी एटीज़ के अराउंड या नाइन्टीज़ के अराउंड आपको, जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक क्रिटिसिज्म जो एलपीजी का दिया जाता है, ग्लोबलाइजेशन, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन का, कि इंडिया में पोस्ट 1991 इनइक्वालिटीज ज़्यादा आई। तो क्योंकि एलपीजी neoliberalism पे बेस्ड था तो एक्चुअली वो काम नहीं कर पाया, क्योंकि ये, अ, ये उतनी इन, इनइक्वालिटीज को ब्रिज नहीं प-, मतलब पुअर और रिच के बीच में जो गल्फ था उसको उतने अच्छे तरह से ब्रिज नहीं कर पाया। इनफैक्ट और भी ज़्यादा इनइक्वालिटीज बढ़ने लग गई। तो यही रीज़न है कि फिर से नियो कीनियनिज्म की बात आई। लेकिन ये जो नया कीनिय-, कीन-, कीन्सियनिज्म जो था वो पहले वाले से डिफरेंट है। अब नियो क्लासिकल liberalism में और Keynes का जो प्रिंसिपल्स है वो दोनों मर्ज करके देखे जाने लगे। तो अभी तक के लिए इतना ही। liberalism इन ग्लोबल एज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो मुझे, मैं एक सेपरेट lecture में खत्म करूंगी और उसके बाद liberalism खत्म हो जाएगा।
That's it from my side. Thank you for watching my channel. If you liked my video, please subscribe and share. And if you think there's any improvement required, please, please comment on the section below.